नमस्कार, VKB News के प्राइम टाइम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए एक नजर हेडलाइंस पर।
लोडशेडिंग की समस्या पर बोलते हुए नितिन राऊत ने कहा, उन्नीस तक लोडशेडिंग से जुड़ी समस्या होगी सामान्य। बाबा साहेब आम्बेडकर के आवास को राष्ट्रीय स्मारक बनाए, केंद्रीय सामाजिक व न्याय मंत्री रामदास आठवले ने की मांग। और गाड़ी के डिक्की में मिली लाश, मचा हड़कंप। तहसील पुलिस थाना अंतर्गत का मामला, पुलिस द्वारा आगे की जांच जारी।
अब खबरें विस्तार से। राज्य में मौजूदा स्थिति पर बात करते हुए ऊर्जा मंत्री नितिन राऊत ने कहा कि हमें केंद्र सरकार को कोयले के बाईस सौ करोड़ रुपए देने हैं, जिसके संदर्भ में मैंने मुख्यमंत्री से बात की है। वहीं केंद्र ने कहा कि पैसे देने के बाद ही वे कोयला देंगे, जिसको लेकर बात करना शुरू है। वहीं उन्नीस तक स्थिति को नियंत्रण में लाने का उन्होंने इस दरमियान आश्वासन दिया।
कोयले का भी कोयले का भी बाईस सौ करोड़ रुपया हमको केंद्र सरकार को देना है। केंद्र सरकार ने कहा है कि आप पहले पैसे दीजिए, बाद में हम कोयला देते हैं। ये भी बात है, नहीं है ऐसी बात नहीं है। इसीलिए हमने उसके बारे में भी माननीय मुख्यमंत्री महोदय को जानकारी ली।
क्या मानते हैं कब तक स्थिति सामान्य हो पाएगी लोडशेडिंग वाली है?
देखो, मेरी पूरी कोशिश चल रही है इसको सामान्य करने की। मैं दो तीन दिन में इसके ऊपर अच्छे से वक्तव्य करूंगा। मैंने एक डेडलाइन ठहरा ली है कि उन्नीस तारीख तक के मैं इसको ठीक करने की कोशिश करूंगा कि महाराष्ट्र में लोडशेडिंग ना हो। मेरा प्रयास कितना सफल होता है आप ही देखेंगे और सारे राज्य के लोग देखेंगे।
डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर इनके बी I T स्थित निवास स्थान पर उनका स्मारक बनाया जाए, ऐसी मांग रिपाई के अध्यक्ष और केंद्रीय सामाजिक व न्याय मंत्री रामदास आठवले इन्होंने की। आठवले परेल के बी I T चाली में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की आवास का निरीक्षण करने आए थे। इस मौके पर उनके साथ पूर्व मंत्री अविनाश महातेकर भी मौजूद थे।
अम्बेडकर अपने संविधान के शिल्पकार भी है, दलितों के मसीहा तो है ही है, लेकिन पूरे भारत के महामानव है और उन्होंने मतलब पूरे देश भर के लिए बहुत बड़ा काम किया है, देश का संविधान लिखा है। वो बाबा साहब अम्बेडकर जो बी I T चाल है, यहाँ बी I T चाल में रूम नंबर पचास में दो उन्नीस सौ बारह से लेकर उन्नीस सौ चौंतीस तक कम से कम बाईस साल तक यहाँ रहते थे और यहाँ बाबा साहब का एक अच्छा स्मारक होना चाहिए। और इसीलिए माननीय मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी जब शुरू में मुख्यमंत्री बन गए थे तो पहले शायद एक दो महीने में वो इधर आए थे और उन्होंने बी I T चाली में बाबा साहब अम्बेडकर जहाँ रहते थे तो मतलब यहाँ उनका उचित स्मारक बनाने के बारे में उन्होंने मतलब अनाउंसमेंट की थी, लेकिन अभी तक इसका कोई आराखड़ा तैयार नहीं हुआ है।
फोकस होतोय. दाबा ना ते मधलं बटन. मग मग होते बैठना
वो माननीय मुख्यमंत्री साहब के पास हमारी मांग है कि भाई इसके लिए एक चालीस पचास हज़ार करोड़ रुपए जो है इस मेमोरियल की मंजूर करना चाहिए और एक भव्य दिव्य जो स्मारक है ये स्मारक यहाँ होना चाहिए। इसी तरह की हमारी मांग है। जिस तरह हिंदू मिल का काम तो चल ही रहा है, दो सौ चौबीस तक वो काम पूरा होने वाला है। चैत्य भूमि जो है, चैत्य भूमि का भी जो डेवलपमेंट है वो भी बाकी है। वहाँ जो स्तूप है, ये स्तूप मतलब अभी मतलब उसका <coughs> अपने बहुत साल हो गए हैं और उसका भी जो रिनोवेशन है या वहाँ नया जो स्तूप है, ये नया स्तूप भी वहाँ खड़ा करने की आवश्यकता है। उसी तरह बाबा साहब अम्बेडकर जी ने देश के लिए बहुत बड़ा काम किया, इसीलिए उनका जिस तरह हिंदू मिल का स्मारक के लिए जितना भी पैसा खर्च करने की भूमिका सरकार की है, माननीय नरेंद्र मोदी जी ने इसका भूमि पूजन किया था और देवेंद्र फडणवीस जी के सरकार ने इसको मंजूरी दी थी। अभी माननीय उद्धव ठाकरे जी की सरकार है, सरकार कोई भी हो, लेकिन बाबा साहब के स्मारक का काम पूरा जल्दी जल्दी होना चाहिए, इसी तरह की हमारी मांग है। और ये जो बी I T चाल है हमारे लिए बहुत बड़ा मतलब हमारे लिए आदर्श है। बाबा साहब अम्बेडकर यहाँ रहे थे, कई साल तक यहाँ रहे थे, ये छोटे से रूम में यहाँ रहे थे और ये बी I T चाल का भी पूरा डेवलपमेंट होना चाहिए। इसी तरह की मैं लोकल लोगों से बात करके बी I T चाल का किस तरह डेवलपमेंट हो सकता है उसके लिए भी उसके लिए मैं मदद करूँगा और बाबा साहब का स्मारक अच्छा होना चाहिए।
तहसील पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले मोमिनपुरा स्थित गार्ड लाइन में एक गाड़ी से लाश मिलने की सनसनीखेज खबर सामने आई है। इस घटना से परिसर में तनाव का वातावरण निर्माण हो गया। वहीं घटना का पता चलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और कार्रवाई प्रारंभ की। इस संदर्भ में पुलिस उपायुक्त गजानन राजमाने ने अधिक जानकारी साझा की।
मिली जानकारी के अनुसार तहसील पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले मोमिनपुरा स्थित गार्ड लाइन में एक गाड़ी का काम करने वाले व्यक्ति के पास रखी गाड़ी से एक लाश मिली। संपूर्ण वाकया कुछ इस प्रकार है कि उक्त फिरियादी ने हाल ही में कुछ काम के लिए ये गाड़ी खरीदी थी, जिसके पश्चात शुक्रवार को जब वे गाड़ी का काम कर रहे थे तब उन्हें गाड़ी से अजीब सी दुर्गंध आने लगी, जिसे लेकर फिरियादी के मन में संशय पैदा हुआ, जिसके चलते उन्होंने पुलिस में इस बारे में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस तत्काल मौका वारदात पर पहुंची, गाड़ी का मुआयना किया तो उसकी डिक्की से पुलिस को सड़ी गली अवस्था में लाश मिली। इस संदर्भ में पुलिस उपायुक्त गजानन राजमाने ने अधिक जानकारी साझा की।
हो, एक एक तहसील पोलीस स्टेशन हद्दीमध्ये एक गार्डलाईन एरिया जो आहे रेल्वे स्टेशनच्या बाजूला, तिथे एका गाडीमध्ये एक संशयित बॉडी मिळालेली आहे.
होती होगी काय सांगते?
प्राथमिक आम्ही तपास करत आहे. पी एमसाठी बॉडी घेऊन गेलेलो आहे. पुढं आम्ही तपास सुरू आहे, कॅमेरे वगैरे चेक करत आहोत, पुढची आम्ही कारवाई करत आहोत. हे हे जो बॉडी जिथं मिळालेली आहे ते एक स्क्रॅपचं काम करणारे एक नौशाद नावाचे एक इसम आहेत, ते स्क्रॅपचं काम करतात. त्यांनी ती विकत आणलेली होती आठ दिवसापूर्वी आणि इथं ते स्क्रॅपचं काम करत होते आणि दोन तीन दिवसापूर्वी त्यांना तसं काय संशयित काय कुठं दिसलेलं नव्हतं, पण आज ते गाडीचं काम करत असताना त्यांना गाडीतून वास आला आणि त्याने आम्हाला माहिती दिली, त्याच्यावर आम्ही पुढची कारवाई करत आहोत.
ये लाश किसकी है, कहां से आई, किसने रखी समेत अन्य सभी सवालों के जवाबों को ढूंढने में पुलिस लगी हुई है। कैमरा पर्सन रोशन बोकड़े के साथ दिशा हटवार, V K B news, Nagpur.
Amol Mitkari ने बाबा साहेब आम्बेडकर के नाम का उपयोग करते हुए देवेंद्र फडणवीस पर देशद्रोह का आरोप लगाया। इस पर भाजपा के राज्य सचिव धर्मपाल मेश्राम ने जवाब देते हुए कहा कि राकांपा ने आज तक सिर्फ राजनीति के लिए बाबा साहेब के नाम का इस्तेमाल किया है और राकांपा के सभी नेता अनपढ़ होने का आरोप भी धर्मपाल मेश्राम ने इस वक्त लगाया।
राष्ट्रवादी काँग्रेसचे प्रवक्ते अमोल मिटकरी यांनी परमपूज्य बाबासाहेब डॉक्टर आंबेडकरांचं पुस्तक महामानव आपल्या पोटाशी धरून त्वेषानं एक प्रतिक्रिया दिली आणि देवेंद्रजी फडणवीसांवर ते मुस्लिम द्वेष्टे असल्याचा आरोप केला. दुर्दैव आहे की लांगुल चालन, तुष्टीकरण आणि द्वेष यातला फरक न समजण्या इतका निर्बुद्ध राजकारणी अशीच मिटकरींची अवस्था आहे की काय, अशा पद्धतीचा प्रश्न माझ्या मनात उपस्थित झालेला आहे.
राष्ट्रवादी काँग्रेस आणि त्यांच्या सर्व नेत्यांच्या हृदयामध्ये परमपूज्य बाबासाहेबांचं स्थान नसून निव्वळ राष्ट्रवादी काँग्रेसनं आजवर बाबासाहेबांचा उपयोग पोटभरू राजकारणासाठी केलेला आहे आणि त्यातच त्याचंच हे ज्वलंत उदाहरण आणि वारसदार मिटकरी असल्याचं आज आमच्या सगळ्यांच्या निदर्शनास येत आहे. त्यांना लांगुल चालन आणि द्वेषाच्या मधला फरक हा जर समजत नसेल तर त्यांच्यासारखा अनपढ गवार, आणि मी तर म्हणेन की त्यांच्या येणाऱ्या पिढीलाही ते अनपढ गवाराचा पिढी आहे की काय अशा पद्धतीचा आरोप येणाऱ्या भविष्यातल्या त्यांच्या राजकारणावर होऊ नये असं त्यांना वाटत असेल तर अशा थिल्लरगिरीपासून मिटकरींनी वाचलं पाहिजे, नाहीतर कदाचित त्यांचं नाव भविष्यामध्ये थिल्लर मिटकरी असाच त्यांचा उहापोह आणि उल्लेख केला जाईल हे त्यांनी लक्षात घेतलं पाहिजे. आणि त्यामुळे लांगुल चालन आणि द्वेष या दोन्ही शब्दांमध्ये फरक करण्याचं शिकलं पाहिजे मिटकरींनी.
सीमेंट खरीदों को झंझट मुक्त बनाने और कीमतों व क्वालिटी में पारदर्शिता लाने के उद्देश्य से सीमेंट क्षेत्र की प्रमुख कंपनी डालमिया ने ऑनलाइन सीमेंट बिक्री की शुरुआत नागपुर से की है। देश में पहली बार किसी सीमेंट कंपनी द्वारा इस प्रकार की पहल की गई है। इसके लिए डालमिया अनलोड ऐप को लॉन्च किया गया। इस प्रकार का ऐप पहली बार नागपुर में पायलट प्रोजेक्ट के तहत पेश किया गया।
वर्तमान में नागपुर और आसपास के ग्राहक इस ऐप का लाभ ले सकेंगे और खरीदी कर सकेंगे। इसके बाद इसकी पहुंच बढ़ाई जाएगी। लॉन्च के पूर्व डालमिया सीमेंट लिमिटेड के कार्यकारी निदेशक हकीमुद्दीन अली ने कहा कि इस ऐप के जरिए छोटे ग्राहक भी सीधे सीमेंट खरीद सकते हैं। कम से कम दस बोरी सीमेंट लेनी होगी। बीस बोरी से अधिक सीमेंट लेने पर दरों में कमी भी आती जाएगी। बड़ा लॉट लेने वालों को प्रति बोरी पंद्रह रुपए तक की बचत हो सकती है। सीमेंट को घरों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी और उतारने की जिम्मेदारी भी कंपनी की होगी। इसके लिए कोई अतिरिक्त शुल्क नहीं लिया जाएगा। थोक खरीदार एक टन, दस टन या फिर इससे भी ज्यादा की खरीदी ऐप के जरिए कर सकते हैं। सीमेंट कब पहुंचाना है ग्राहकों के ऊपर छोड़ा गया है। वे दिन समय का चयन कर सकते हैं। अगर कीमत बढ़ती है तो भी ग्राहकों को बुकिंग वाले दिन की कीमत के अनुसार सीमेंट दिया जाएगा। अगर भविष्य में कीमत कम होती है तो उन्हें कम कीमत पर सीमेंट दिया जाएगा। यानी ग्राहकों के लिए हर लिहाज से बेहतर अवसर होगा।
Uh, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये सीमेंट इंडस्ट्री में अपने आप में एक बहुत ही फर्स्ट एवर लॉन्च है जो कभी किसी ने अटेम्प्ट नहीं किया था और हमने पहली बार सीमेंट को डायरेक्टली कस्टमर्स तक लाया है। और इसमें हम सीमेंट को एक बहुत ही सहूलियत के माध्यम से, मोबाइल ऐप के माध्यम से आप तक पहुंचाना चाहते हैं, कस्टमर्स तक पहुंचाना चाहते हैं। इसमें तीन चार बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक तो है जो कि हम प्राइस आपको बहुत बहुत अच्छी प्राइस और बहुत स्टेबल प्राइस देंगे। जो भी आप पेमेंट्स आज करते हैं उसके बेसिस पे आपको पॉजिटिव हेजिंग और नेगेटिव हेजिंग दोनों का बेनिफिट इसमें मिल रहा है। दूसरी चीज़, आपको ये cement free delivery at your selected time, अपनी शेड्यूल के हिसाब से, अपनी लोकेशन पे, अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से मिलेगा। और तीसरी चीज़, आपको जो जैसे जैसे आपका वॉल्यूम बढ़ेगा वैसे वैसे आपके डिस्काउंट्स बढ़ेंगे। सो आपको एक पूरा इसके अंदर पैकेज है जो कस्टमर फ्रेंडली है और बहुत ही बेटर तरीके से हम अपने कस्टमर्स को वैल्यू प्रोवाइड कर सकते हैं। देखिए, प्राइस सीमेंट की अपने आप में एक चीज़ होती है, लेकिन प्राइस से ज़्यादा ज़रूरी होता है कस्टमर्स को ये कॉन्फिडेंस आना कि मैं जिस चीज़ को ले रहा हूँ ये बेस्ट क्वालिटी है कि नहीं, सही माल मुझे मिला है कि नहीं, इसमें कोई किसी तरह की मिलावट है कि नहीं, और ये मुझे सही तरीके से सही टाइम पे मिल रहा है कि नहीं। अगर मैं इन चीज़ों को पूरा कर सकता हूँ तो कस्टमर अच्छे प्रोडक्ट के लिए कोई भी प्राइस देने को तैयार होता है। सो मैं ये नहीं कहूँगा कि ज़रूरी नहीं है कि ये सीमेंट की प्राइस दूसरों से कम होगी, पर हम कस्टमर को वो सारे डिस्काउंट्स पहुंचाएंगे जो शायद उनको अब तक नहीं मिल पाए, जो बड़े वॉल्यूम लेने पे जो डिस्काउंट उनको डायरेक्ट कंपनी से मिल सकते हैं वो उन्हें मिलेगा।
देखिए, ये जो ऐप आज हम लोग लॉन्च किया है यहाँ पे, ये ग्राहकों के लिए ही बना हुआ है, ग्राहकों की सुविधा के लिए। ग्राहकों को तीन चार चीज़ों की तकलीफ़ होती है जब वो घर बनाने जाते हैं कि उनको पहले ढूंढना पड़ता है कि मैं कहाँ से सही माल प्राप्त करूँ, कॉन्फिडेंस लिए नहीं रहता कि क्या मैं सही भाव पे ले पा रहा हूँ और अभी कितना मुझे माल लेना चाहिए। इसके बारे में कंपनी ने ये किया है कि ऐप के ऊपर में ही सही ट्रांसपेरेंट तरीके से भाव हम चढ़ा देते हैं। ग्राहक की मर्ज़ी के हिसाब से उसको कितनी बोरी लेनी है वो अपनी पूरी प्लानिंग कर सकता है। दो एक महीने की, दो महीने तक के भाव उनके फिक्स हो सकते हैं इसी के अंदर में, ऐप के अंदर में, और साथ में उनकी डिलीवरी शेड्यूल भी साथ में उनके वो प्लान कर सकते हैं। अगर तो भाव इस बीच में बढ़ जाते हैं तो उस बढ़े हुए भाव का भी उनको फ़ायदा ऐसा मिलता है कि जो उन्होंने भाव पे सीमेंट हमसे सौदा किया वो उनको पहुंच जाएगा। और अगर अगर भाव खुदा ना खास्ता कभी मार्केट फ्लक्चुएट करके डाउनवर्ड में आ जाता है तो वो जो डाउनवर्ड मार्केट के अंदर में जो रेट आता है वो रेट पे उनको उनका इनवॉइस कर दिया जाएगा और जो बचा हुआ पैसा है वो बेनिफिट्स या किसी रूप से आगे के उनके ऑर्डर्स में एडजस्ट कर देते हैं। तो इससे होता यह है कि ग्राहक के हिसाब से पूरा प्रोटेक्शन मिलता है ग्राहक को अपने प्राइस का। और दूसरी चीज़, उनको ये घर पहुंच सेवा हो जाती है जिसमें कि वो घर पे जाके अपने अनलोड कर लेते हैं टेंशन और बिना किसी ज़्यादा सोच के अपना घर बना सकते हैं।
सेल्स हेड राजेश खन्ना ने कहा कि ग्राहकों को सीमेंट की स्टोरेज, स्ट्रेंथ आदि पर मार्गदर्शन के भी उपाय दिए गए हैं। अगर ग्राहक स्ट्रेंथ चेक करवाना चाहते हैं तो कंपनी उसे करके देगी। इस अवसर पर वरिष्ठ सेल प्रबंधक अलका तिवारी उपस्थित थी। कैमरा पर्सन रोशन बोकड़े के साथ दिशा हटवार, V K B news, Nagpur.
खबरों के इस सिलसिले में फिलहाल वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का।
हाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए,
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, three sixty-five Gandhinagar, L A D College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Boss ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। Abhyuday piles laser hospital, Lohar Samaj Bhavan के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें W W W dot piles fistula cure dot com.
Break के बाद फिर एक बार आप सभी का स्वागत है। थाने के रबोड़ी इलाके के छिहत्तर वर्षीय काशीनाथ पाटिल ने अपनी ही बहू की गोली मारकर हत्या कर दी, जबकि इस मामले के आरोपी काशीनाथ पाटिल फरार है। यह हत्या समय पर नाश्ता न मिलने की वजह से हुई। आरोपी के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई है और पुलिस आरोपी की तलाश में जुटी हुई है।
ठाणे के रबोड़ी इलाके में एक ससुर ने अपने ही बहू को गोली मारकर उसकी हत्या करने की घटना सामने आई है। आरोपी काशीनाथ एक रेती व्यवसायिक है। सीमा पाटिल को उसके ससुर ने समय पर नाश्ता न मिलने की वजह से गुस्से में गोली मार दी थी, जबकि सीमा पाटिल का दो दिनों से इलाज चला, लेकिन दो दिन बाद उनकी मौत हो गई। इस मामले की शिकायत राबोड़ी थाने में दर्ज कर ली गई है और पुलिस आरोपी की तलाश कर रही है।
आ, ये राबोली पुलिस स्टेशन के हद में विहंग सोसाइटी है ऋतु पार्क के एरिया में, तो वहाँ उसके स, ससुरे का और उसकी बहू का दोनों में आपसी नाश्ता न देने के कारण से विवाद था। तो वो उसकी बहू हमेशा उसको नाश्ता वगैरह देती थी, लेकिन उस जो ससुर था उस उसने लोगों में जाके बोला कि मेरी कुछ देखभाल घर वाले करते नहीं, नाश्ता वगैरह देते नहीं। तो उस वजह से और उस उनके बहू को मालूम हो गया, तो उन्होंने उस कारण से उसको सब दे के भी हम वो ऐसा ऐसा ही करते, तो एक दिन उन्होंने नाश्ता ही नहीं दिया उसको, और उस कारण से उनमें थोड़ा वाद विवाद हुआ। और उन्होंने नाश्ता न देने के कारण से वो जो काशीनाथ पाटिल है, उन्होंने उनके पास से जो लाइसेंस रिवॉल्वर था उससे वो अपनी बड़ी बहू के ऊपर फायर किया। उसमें एक गोली फायर करने से वो इंजर्ड हो गई थी। उसको पहले परम हॉस्पिटल में दाखिल किया गया, उसके बाद उसको जुपिटर हॉस्पिटल में रेफ़र किया गया। कल रात उपचार के दरमियान उसकी रात में मौत हो गई है। और वो जो जो गुनाह में जो हथियार यूज़ किया गया था वो भी हमने सीज़ कर लिया है, और लेकिन अभी आरोपी की तलाश जारी है। दो टीम तपास पथक की उसके पीछे भेजी गई है।
सर, कौन सी कलम है वो?
पुलिस स्टेशन में इस संबंध में सिक्सटी एट ऑब्लिक दो हज़ार बाईस भांडवी कलम तीन सौ सात के तहत एफ I R दर्ज है।
आरोपी का सर बैकग्राउंड क्या है?
आरोपी उम्रदार है, सेवेंटी फोर ईयर्स उसकी उम्र है, और वो कंस्ट्रक्शन लाइंस में पहले काम करता था और उसके पास वो लाइसेंस वाला वेपन है।
आरोपी का कोई शोध कार्य शुरू?
हाँ, अभी उसके पीछे तपास टीम भेजी गई है, दो टीम, जल्द उसकी अभी फ़िलहाल तो तलाश शुरू है।
सरकारी दल युवाओं की आवाज़ को दबाने का काम कर रही है, जिसके चलते अच्छे प्रवक्ताओं की जरूरत है। ऐसी जानकारी युवा कांग्रेस की ओर से आयोजित पत्रकार परिषद में दी गई। इस दरमियान बताया गया कि यंग इंडिया बोल के सीजन दो के तहत जिले के अच्छे प्रवक्ताओं को स्पीच कंपटीशन के माध्यम से ढूंढा जाएगा, जिसके बाद उन्हें प्रदेश स्तर पर हो रही प्रतियोगिता के लिए आमंत्रित किया जाएगा। इसके बाद प्रदेश स्तर पर जो पाँच प्रतियोगी अव्वल स्थान प्राप्त करेंगे उन्हें दो अक्टूबर को होने वाली राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता के लिए चयनित किया जाएगा, जो युवाओं के लिए बहुत बड़ा मंच होगा, ऐसा भी इस दरमियान उन्होंने स्पष्ट किया।
यंग इंडिया के बोल सीजन दो, आज इस कार्यक्रम को औपचारिक रूप से महाराष्ट्र में लॉन्च किया जा रहा है। कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य यह है कि आज यह देखने को मिल रहा है कि इस देश में एक ऐसा दौर चल पड़ा है जहां पर सरकारी तंत्र युवाओं की आवाज को दबाने का काम कर रहा है। हम देख रहे हैं किस प्रकार से केंद्र सरकार निरंतर कई हथकंडे अपना रही है, युवाओं को जेल भेजा जा रहा है, U A P A, N S A लगा करके उन्हें परेशान किया जा रहा है, कई युवाओं के तो घर भी तोड़ दिए जाते हैं। इस दौर में बेबाक और बुलंद आवाज रखने वाले युवाओं की सख्त आवश्यकता है और इस कार्यक्रम से हम जिले वाइज, प्रदेश वाइज और राष्ट्र स्तर पर भी अच्छे वक्ताओं का चयन करने का काम करेंगे।
इस कार्यक्रम की रूपरेखा कुछ इस प्रकार होगी कि सबसे पहले जिले स्तर पर भाषण प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। जिले स्तर पर जो वक्ता अपने विचार बेबाकी से रखते हैं, सही रूप से रखते हैं, उन्हें चयनित किया जाएगा। शीर्ष पांच वक्ताओं को चयनित किया जाएगा, जिसमें से एक महिला और एक अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति या अन्य पिछड़ा वर्ग का होना आवश्यक है। इसके पश्चात जो पांच शीर्ष वक्ता जिले स्तर पर चुने गए हैं, उन्हें प्रदेश स्तर पर आयोजित हो रही प्रतियोगिता में आमंत्रित किया जाएगा। प्रदेश स्तर पर एक भव्य आयोजन जो है वह कराया जाएगा और प्रदेश स्तर पर जो पांच वक्ता चुने जाते हैं, दो अक्टूबर को दिल्ली में राष्ट्र स्तर की भाषण प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी, जिसमें हमारे शीर्ष नेतृत्व के सभी नेता मौजूद रहेंगे। एक बहुत बड़ा मंच देश के युवाओं को मिलेगा, वह अपनी बात बेबाकी से शीर्ष नेतृत्व के सामने प्रस्तुत करेंगे।
सर, सगळ्यात अगोदर तर एक गोष्टी आहे की जे रिक्त जागा आहे त्या त्या देशात झाली या आपल्या स्टेटमध्ये, त्या रिक्त जागा यांनी भरली पाहिजे. परीक्षा टाइम टू टाइम यांनी केली पाहिजे की परीक्षा ज्यापर्यंत ते जसं एक फॉर्मॅलिटी राहते, परीक्षा घ्या लागते, ती परीक्षा अगर हे टाइम टू टाइम नाही करणार तर रिक्त जागा, जसं आज मी म्हणतो की सहाशे लोक हे वर्षातून एक डिपार्टमेंटनी निघून जातात, तर आता ते रिक्त झाली आहे जागा, तर त्यांची परीक्षा घ्या लागेल त्यांना, तर ते वेळात अगर झाली त्यांची परीक्षा तर ते रिक्त जागा आपल्या फील्ड होते. परंतु काय होते यांचे आपसमध्ये काय टकराव आहे, सरकारची काय योजना आहे माहीतच नाही पडत, अजून खाली पोरांना माहितीच नाही पडत. आज पण मी म्हणतो की महाराष्ट्रात गव्हर्नमेंटमध्ये खूप सारी रिक्त जागा आहे, देशात तर आहेच, पण आमची सरकारची जी सरकार जे चालवत आहे महाविकास आघाडी, महाराष्ट्रात खूप सारी रिक्त जागा आहे. अजून आमची सरकारने हे रिक्त जागा तुरंत तुरंत भरली पाहिजे, ही आमची विनंती आहे. अजून याचा सोडून पण हे सोडून पण फक्त गव्हर्नमेंट जॉब हे सॅटिस्फाय नाही करू शकते प्रत्येक युवकांना, परंतु गव्हर्नमेंटनी काय नीत्या घेऊन आणायला पाहिजे, नवीन योजना घेऊन आणायला पाहिजे ज्याच्याने.
राज्य के ऊर्जा मंत्री नितिन राऊत ने डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर से जुड़ी doctor Baba Saheb Ambedkar on population policy contemporary relevance के नाम से एक पुस्तक लिखी है, जिसका आने वाले सत्रह तारीख को देशपांडे सभागृह में विमोचन किया जाएगा। ऐसी जानकारी आयोजित पत्रकार परिषद में डॉक्टर प्रदीप आगलावे ने दी। इस दरमियान आगे बात करते हुए उन्होंने कहा कि ऊर्जा मंत्री नितिन राऊत की रिसर्च पर यह पुस्तक आधारित है।
महाराष्ट्राचे ऊर्जामंत्री आणि नागपूरचे पालकमंत्री यांनी एक अतिशय महत्त्वाचा ग्रंथ लिहिलेला आहे. त्या ग्रंथाचं नाव आहे Ambedkar on population policy contemporary relevance. हा इंग्रजीमध्ये ग्रंथ आहे. विशेष म्हणजे डॉक्टर नितिन राऊत यांनी ज्या विषयामध्ये पीएचडी केलेला आहे त्या पीएचडीच्या संशोधनावर हा ग्रंथ आधारित आहे. या ग्रंथाचं प्रकाशन महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री आदरणीय उद्धवराव ठाकरे यांच्या हस्ते दिनांक सतरा एप्रिल दोन हजार बावीस रोजी सायंकाळी पाच वाजता वसंतराव देशपांडे सभागृहामध्ये होणार आहे. आणि विशेष म्हणजे या कार्यक्रमासाठी प्रमुख अतिथी म्हणून राज्यसभा चे विरोधी पक्षनेते माननीय मल्लिकार्जुन खळगे साहेब, त्याचप्रमाणे इंडियाना यू एस एचे प्रोफेसर डॉक्टर ब्राऊन सर आणि हे राहणार आहेत. या कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी विद्यापीठ आयोगाचे माजी अध्यक्ष डॉक्टर सुखदेवराव थोरात साहेब हे भूषवणार आहेत. आणि विशेष म्हणजे पालकमंत्री डॉक्टर नितिन राऊत यांची प्रमुख उपस्थिती या कार्यक्रमाला कार्यक्रमाला राहणार आहे. हा जो ग्रंथ आहे, हा ग्रंथ एका अत्यंत महत्त्वाच्या विषयावर आहे, कारण आज आपल्याला वाढत्या लोकसंख्येचं महत्त्व माहिती आहे म्हणून सर्व लोक आता.
महामानव डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की एक सौ इकतीसवीं जयंती शुक्रवार को शहर में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाई गई। कोरोना की दो साल की दहशत के बाद मनाई गई इस जयंती में लोगों ने बड़े ही उत्साह के साथ सहभाग लिया। वहीं दो साल बाद शहर में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की जयंती के अवसर पर इंदौरा में मेले का आयोजन किया गया, जिसे लेकर लोगों में खासा उत्साह देखने मिला। इस मेले में बच्चों से लेकर बड़े तक हर किसी के लिए विविध झूले लगाए गए। वहीं कपड़े, गहने, खिलौने समेत अन्य आकर्षक चीजों ने लोगों का मन मोह लिया। साथ ही यहाँ लोगों की भूख को देखते हुए खाने के स्टॉल का प्रबंधन भी किया गया, जिसके चलते बड़ी संख्या में लोगों ने इस मेले की ओर रुख किया और अपने परिवार वालों या अपने मित्रों के साथ मेले का आनंद लिया। डॉक्टर कुशल नारनवरे, डॉक्टर राज दीवान इनको नेशनल होम्योपैथिक दिन के उपलक्ष्य पर आयुष इंटरनेशनल मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से विदर्भ गौरव पुरस्कार दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया। आयुष इंटरनेशनल मेडिकल एसोसिएशन यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काम और कार्य करने वाली संगठना होकर इसमें आयुर्वेद, योग, नेचुरोपैथी, यूनानी, होम्योपैथी, सिद्ध आदि का समावेश है। यह पुरस्कार वैद्यकीय, सामाजिक, नेचुरोपैथी, होम्योपैथी, आयुर्वेद, योगा क्षेत्र में उल्लेखनीय काम कर रहे आयुष चिकित्सक इनको यह पुरस्कार मिलता है। डॉक्टर कुशल नारनवरे नागपुर जिला शहर के प्रसिद्ध होम्योपैथी तज्ञ है। बीते कई सालों से डॉक्टर कुशल नारनवरे होम्योपैथी इस क्षेत्र में कार्यरत है। डॉक्टर कुशल नारनवरे इन्होंने कोविड नाइन्टीन के समय अपनी मानव सेवा दी है। उन्होंने ऑरेंज सिटी अस्पताल में इंचार्ज डॉक्टर के तौर पर काम किया। उसके अलावा रामलीला कोविड सेंटर नरसाया में तथा पेशेंट के घर घर जाकर कोविड नाइन्टीन के पेशेंट का ट्रीटमेंट किया, उनका उपचार किया। उसको देखते हुए आयुष इंटरनेशनल मेडिकल एसोसिएशन द्वारा
दस अप्रैल को शेगांव यहाँ पर विदर्भ गौरव पुरस्कार से उनको नवाजा गया, उनको सम्मानित किया गया। तथा डॉक्टर राज दीवान यह इंटरनेशनल मेडिकल एसोसिएशन कलमेश्वर तालुका से विदर्भ संपर्क प्रमुख पद पर है। डॉक्टर राज दीवान इन्होंने कई पद पर अपने एक अलग पहचान बनाई है। उनके काम को देखते हुए उनको आयुष इंटरनेशनल मेडिकल एसोसिएशन द्वारा विदर्भ गौरव पुरस्कार दो हज़ार बाईस से सम्मानित और पुरस्कृत किया गया।
VKB News के प्राइम टाइम शो में फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए VKB News. नमस्कार।